वेलकम टू कॉमर्स नेट अजीवर्स मेरा नाम तलवीर सिंग है और सबसे पहले तो आप सभी का बहुत बहुत थैंक्यू हमारे इस चैनल के साथ जुड़ने के लिए और अगर आप ये वीडियो हमारी पहली बार देख रहे हो तो प्लीज हमारे इस चैनल को सबस्क्राइब कर लीजिए और उसके साथ जो बैल आइकन है उसे प्रेस कर लीजिए ताकि हमारी हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए क्योंकि इस चैनल पर हम रेगुलरली वीडियो प्रोवाइड कर रहे हैं तो अगर हमारी इस चैनल को आप सबस्क्राइब कर ल वाले हैं और यह हमारा डिसर्च मेथोडोलोजी का लेक्चर सीक्स है अगर आपने इससे पहले पांच लेक्चर नहीं देखे हैं तो उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूं वहां से आप उनको देख लीजिए तो देखे टाइपस ऑफ रिसर्च ये टैन या ट होड़ा कम्पीकेटर हो सकता है तो इसलिए मैंने इस लेक्चर सीरीज को चार पार्ट में डिवाइड किया है यह हमारा पहला लेक्चर है इसमें हम बैसी और अप्लाइड रिसर्च के बारे में डिसकस करेंगे ऐसे ही हम थ्री लेक्चर में सारी रिसर्च को बहुत दीखिएगा आज हम बात कर रहे हैं आने basic research और applied research तो बिल्कुल simple difference जो इसमें होता है basic में क्या होता है concept होता है और यहाँ पर क्या होती है उसकी application होती है तो यहाँ पर application होगी और यहाँ पर concept होगा यह simple words में मैं क्या बोलूँ जो basic research होती है यह theory based होती है और जो applied research होती है ये practical base होती है तो ये एक simple सा difference है आपका mindset करने के लिए आपकी एक understanding develop करने के लिए मैंने बता रहा है बट अभी मैं इसको बहुत detail में आपके साथ discuss करने वाला हूँ सबसे पहले बात करते हैं basic research की तो basic research को हम fundamental research भी बोलते हैं नाम याद रखिएगा fundamental research और pure research मेरी आपसे suggestion है कि अगर आप video को देख रहे हैं तो आप इसके साथ साथ notes बना लीजिए या फिर screenshot भी ले सकते हैं जैसे भी आपको सही लगे तो सबसे पहले important बात basic research, fundamental research और pure research है इसमें हम क्या करते हैं जो principles बने हुए हैं already उनकी understanding को increase करते हैं यह बोलनों कि जो आपके पास already knowledge है उसको increase करते हो जो existing knowledge है उसमें new knowledge add करते हो और सिर्फ concepts की बात करते हो यह scientific in nature होती है याद रखिएगा जो basic research होती है वो scientific in nature होती है और universally applicable होती है तभी तो इसमें science की बात की जाती है तो जो fundamental principles बनते हैं वो basically science की according ही बनते हैं तो हम उनको increase करने की कोशिश करते हैं उनको समझने की कोशिश करते हैं जब आप knowledge increase करते हो तो वो क्या होती है आपकी basic research यह theoretical in nature होती है जिसमें हम basic principles या testing theories पे काम करते हैं क्योंकि इसमें हम theories तो already बनी होती है या principles जो होते हैं वो already available होती है इट tends to understand the basic law यह वही बात है जैसे law of demand है अगर आप उसके बारे में और जानना चाहते हो तो वो क्या होगी वो होगी basic research बट अगर आप उसी law of demand को apply कर रहे हो तो वो कौन सी होगी आपकी applied research तो यह तीन चार elements हैं जो चार इसके basic वो आपको clear हो गए है basic research deals with generalization मैंने आपको पहले बताया था कि हम इसमें theories बनाते हैं और उनको increase उनकी knowledge increase करने की बात करते हैं और formulation of theory about human behavior collecting information that has universally applicable पहले बताया था कि इसमें जो भी बात होती है वो scientific होती है और universal in nature होती है many times the end result have no direct or immediate commercial benefit तो इसमें से जो आपको output मिलता है जरूरी नहीं है कि वो आपके commercial benefit के लिए हो या किसी भी और research का base बने वो हो सकता है और नहीं भी हो सकता basic research basically कहां से आती है वो आपकी curiosity से आती है जैसे for example आप किसी आपको कोई आपको एक fact पता चल गया for example आप एक fact lover हो और आपको अच्छा लगता है fact collect करना या आप एक joke lover हो आपको jokes collect करना या सुनना अच्छा लगता है तो जैसे एक joke हो गया एक के बाद आप चाहते हो कि आपके पास और आए फिर दो आगे फिर आपकी curiosity और बढ़ गी चार फिर आठ इस तरह से जो curiosity से आती है वो क्या होती है वो basic research होती however the long term is the base it is basis for many commercial product and applied research मैंने आपको पहले बताया था कि यह applied research है उसके लिए base बनती है जैसे law of demand क्या है वो एक basic है वो fundamental principle है बट अब अगर उसकी ही application कर दोगे वही apply कर दो तो वो क्या हो जाएगा वो हो जाएगा हमारा applied research basic research is mainly carried out by universities analytical nature answer how यह basically how का answer देती है कि कैसे ठीक है examples देख लेते हैं how did the universe begin how the new knowledge can be gained तो देखिए यह इसकी example हा how the universe begin तो देखो universe तो begin हो चुका है यह किसी law के according हुआ था बट हम इसके बारे में और information है वो लेना चाहते हैं तो इस जो हमारे पास already information है जो knowledge हमें है उसको और increase करना जाते है उसमें और addition करना जाते है तो जब ऐसी बात आती है तो वह कौन सी research होती है basic यह क्या है कि new knowledge को कैसे गेंड किया जा सकते हैं जो आपके पास already knowledge है उसमें आप और knowledge add करना जाते हो तो वो कैसे कर सकते हो तो वो क्या होती है हमारी basic research अई होप कि यह आपको बिल्कुल clear हो गया हो गया जितने भी elements मैंने आपको बताए हैं अब बात करते हैं applied research applied research practical होती है और जो concept होते हैं उसकी application होती है यह इसके दो main features होते हैं concerned with addressing problem of the world सबसे important क्या है जो applied research होती है वो problem solving research होती है action oriented मतलब इसमें action किया जाता है and aims to access, describe, document and inform people concerned about the phenomena under investigation मतलब जो आप research कर रहे हो उसमें जितने भी लोग involved हैं उसको इनके बारे में information देने findings are intended to have immediate and practical value मैंने आपको पहले बताया था कि इसमें practical application की बात की जाती है तो क्या practical होती है application होती है problem solving होती है यह इसके कुछ basic elements होते है in the field of education policy evaluation or contract are the examples of application research तो जितने भी policies बनती है education policy हो वो industrial policy हो वो evaluation system हो वो CCE system हो या फिर जो भी हमारे evaluation होते है assessment होती है उसमें क्या कौन सी research यूज की जाती है applied research a research that encompass real life application तो इसमें क्या होता है real life example जो problems है उनको address किया जाता है providing a solution to specific practical problem यह मैंने आपको पहले बताया था कि applied में क्या होता है कि problem का solution find out किया जाता है application of concepts जो concept है उनकी application होती है it can be applied to real life situation यह वही बात है कि जो आपकी personal life daily life की situations है उस पेस को apply किया जा सकता है research that is aligned towards ascertaining social economic और political trends यह वही बात है कि जैसे economic policy होई political policy होई यह सारी जो concept है यह सारी application है वो किसके थूरू होती है वह हमारी होती है अप्लाइड रिसर्च के थूरू synthesis in nature and answer why reason बताते है यह basically याद रखिएगा कि इसमें हमें reason find out करना मिलता है कि यह क्यों हो रहा है कैसे हो रहा है तो यह इसकी सिंपल सी कुछ examples examples a product is not getting customer know the reasons क्यों वाई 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 अवर कस्टोमर is not getting the reason sorry why मतलब एक product है वो उसकी sale नहीं हो रही तो हम क्या find out करेंगे वाई sale क्यों नहीं हो रही तो वाई यह वाई का answer कर रही है what are these measures that will help to control the prices of petrol in India मतलब petrol के prices बढ़ रहे है वाई क्यों बढ़ रहे हैं और उनको कैसे कम किया जा सकता है तो यह क्या है जब in questions का answer मिलता है तो वह कौन सी research होती है हमारी applied research I hope कि यहां तक आपको समझ आ गया होगा अब हम इनको थोड़ा compare करेंगे तो आपको और भी understanding इसकी हो जाएगे देखिए parameter है types of knowledge तो इसमें कौन सी होती है scientific discovery होती है मैंने आपको पहले बताया कि basic research में universally application होती है और scientific discovery की जाती है और applied में क्या है technological application मतलब technology की application की जाती है इन concepts को यहां पर apply किया जाता है motivation क्या होता है intellectual curiosity आपकी जो curiosity है वो आपको बोलती है कि हाँ आप यह research करो और इसका main focus क्या होता है solving problems इसमें आप problem solve करते हों key questions is it true मतलब हम सिर्फ जाना जाते हैं कि यह क्या है is it true और दूसरा does it work मतलब how जो हमने यहां पर बात की how and why यहां पर reason find out करते है objective to understand इसमें सिर्फ understanding level है वो develop करना चाहते हैं और यहां पर हम जो problem है उसका solution find out करते हैं तो यह इसका basic parameters हैं अब हम last में इसको एक दूसरे से compare करेंगे ताकि आपको एक analytical chart के through मैं इसको बता सकूँ क्योंकि मैंने आपको पहले भी बताया था कि किसी भी दो चीजों को समझने का सबसे अच्छा तरीका यही होता है कि उनको आप एक chart की form में एक table की form में बना लो तो एक दूसरे से compare करोगे तो आप कभी भी उस concept को नहीं भूलोगे यह आ गया हमारा पहले तो meaning है basic research क्या है expanding the existing base of scientific knowledge इसमें तो हम knowledge को increase करते हैं और यहां क्या है solve specific practical problems यह answer certain questions तो यह इसकी इसके meaning में आ जाता है दूसरा nature क्या है यह theoretical है और यह क्या है practical है जिस practical दभी होगा जब आप किसी problem का solution find out ताया था यह काँसी होती है यह scientific होती है और science है वो universally applicable होता है और यह क्या होती है limited होती है जिस phenomenon पे आप study कर रहे हो सिर्फ वहां तक ही लिम्टर होती है जैसे universally क्या मतलब law of demand की बात कर रहे हो तो वह universally applicable है तो वहाँ पर तो यह निवर्शन हो जाएगी वह basic research हो जाएगी ब and development of technology and technique. मतलब जब कोई innovation करना चाहते हो तो हम applied research की बात करते हैं और जब basic research की बात करते हैं तो वो scientific knowledge को increase करते हैं. और last में goal to add some knowledge to existing one जो हमारी already knowledge है उसमें knowledge में add करने के लिए या to find out solution of problem in hand. तो यहां पर problem को find out solution find out किया जाता है यहां पर existence knowledge को increase किया जाता है. तो यह तो थी हमारी आज की वीडियो जिसमें मैंने दोनों types को बहुत अच्छे से बहुत detail में through charts explain किया है. I hope कि इस वीडियो के बाद आपको इन दो types में कोई भी confusion है वो नहीं रहेगा. तो यह तो first वीडियो थी मुझे जुरूर बताना कि यह मेरा method है वो आपको कैसा लगा आप comment जुरूर कीजिए क्योंकि आपके comment से मुझे और motivation मिलता है next जल्दी जल्दी वीडियो बनानेगा. तो अभी इसकी तीन वीडियो और आएंगी उसके बाद आपको इन तीनों जितने भी वीडियो बनाऊंगा research की types में कोई भी कोई problem नहीं रहेगा तो वीडियो कैसा लगा अपनी feedback जुरूर दें वीडियो को like करें और हाँ इस वीडियो को share करना ना भूलें because sharing is caring